आज शांतिवन सोसाइटी में होगी जश्न बहार। लौट आया है कपिल का पुराना यार।
तू इतने दिनों से कहाँ था?
सबको पता पाजी मैं ऑस्ट्रेलिया गया हुआ था।
ऑस्ट्रेलिया तो हम सारे गए थे,
सारे वापस नहीं ना आए।
महफिल को चार चांद लगाएगा Rahat Indori Ji का शायराना अंदाज।
बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा, जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। चोर उचक्कों की करो कद्र के मालूम नहीं कौन कब कौन सी सरकार में आ जाए।
सबीना अदीब की शायरी बिखेरेगी मोहब्बत के रंग।
अभी तो धड़केगा दिल ज्यादा, अभी ये चाहत नहीं नहीं है।
वाह वाह शबीना, वाह वाह।
साथ में होगा डॉक्टर kumar vishwas का दीवानापन।
मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, तू मुझसे दूर कैसी है, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता।
वाह वाह वाह।
तो शुरू करते हैं एंटरटेनमेंट की महफिल।
Good evening and welcome to the Kapil Sharma show. आज
कपिल शर्मा।
चंदू मेरे दोस्त, तू वापस आ गया।
अरे जफ्फे तो डाल यार।
चंदू।
अरे वो रूठा था ऐसे जैसे नई दुल्हनिया रूठ जाती है। इसकी कॉमिक टाइमिंग देख मेरी तो हंसी छूट जाती है।
कपिल और चंदन की दोस्ती है इतनी सच्ची कि बीच की दीवारें खुद ब खुद टूट जाती है।
वाह चंदू मेरे दोस्त, मुझे बड़ी खुशी हुई यार तू वापस आ गया।
पाजी मैं वापस नहीं आया हूँ, एक्चुअली ये हॉस्पिटल में दाखिल थे, इनका हालचाल पूछने के लिए आया हूँ। क्या हो गया था आपको?
वो मेरा यार शुगर कम हो गया था थोड़ा।
तो मेरे घर से ले लेते।
<laughs> आज तो पॉइंट मार गया आते ही।
छोड़ यार, तू बता, तू इतने दिनों से कहाँ था?
कितने दिनों से कहाँ था? सबको पता पाजी मैं ऑस्ट्रेलिया गया हुआ था।
ऑस्ट्रेलिया तो हम सारे गए थे।
सारे वापस नहीं ना आए।
चल छोड़ यार, तू तो मुझे भूल ही गया था यार।
आपको कोई कैसे भूल सकता है? प्रधानमंत्री से ज्यादा तो आप न्यूज़ में रहते हैं। पाजी मैंने क्या क्या सोचा था, ऑस्ट्रेलिया में जो फोटो खींची है वो इंडिया जाकर पोस्ट करेंगे। यहाँ जब वापस आए तो पहले से फोटो छपी हुई थी, और वो फोटो छपी हुई थी जो हमने खींची भी नहीं थी।
चंदू तुझे तो पता है यार मैं थोड़ा बड़बोला हूँ उसमें।
हाँ, इसीलिए आपके साथ खड़ा हूँ मैं। आप बड़ बोले और दिल के थोड़े अच्छे हैं। और सही बात है पाजी, वो कहते हैं ना कि वो चाय क्या जिसमें उबाल ना हो और वो दोस्ती क्या जिसमें बवाल ना हो। और पाजी इसने जो भी काम किया है ऊंचाइयों पर किया है, चाहे वो।
मुझे समझ नहीं आता भाजी, हमारा ऑस्ट्रेलिया का वीजा लगा था कि ऑस्ट्रेलिया की नजर लगी थी?
सही बात है पाजी, हम कंगारू देखने गए थे, बीच में पता नहीं क्या होगा, सारे कंगारू हमारी तरफ देख रहे थे।
चल ठीक है, ज्यादा बोलना, तुझे ऑस्ट्रेलिया मैं ही ले गया था, नहीं तो तुझे पता था किधर पड़ता है।
हाँ, अब सारी दुनिया को पता चल गया कि ऑस्ट्रेलिया किधर पड़ता है। हेलो, हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी शो है, कर लेंगे सर। हाँ जी जी, कपिल जी भी साथ में ही हैं। कहाँ का शो है? ऑस्ट्रेलिया का? फ्लाइट्स अलग अलग करवा देना हमारे, हम कर लेंगे।
चल हो गया तेरा, अभी बता आगे का क्या प्लान है?
आगे वही शनि इतवार रात 9 बजे सोनी टीवी पे।
ये हुई ना बात मेरे दोस्त, इसी बात पे एक एक कप चाय हो जाए।
सही बात है, मंगा लो फिर।
मंगवा लो क्या, तू ले गया?
कपिल शर्मा अब इधर मैं चाय पिलाऊंगा आपको।
नहीं तो तुझे क्या मैं सिद्धू जी की जगह बिठा दूं? कप्पू शर्मा।
वही है, वही है, वही है।
चंदू तुम,
तो मुझे देख कर इतना हैरान क्यों हो रही है? मेरे पूछने के लिए है? बताओ, हैरान तो तुम्हें देखकर होना चाहिए, कितने कॉन्फिडेंस के साथ नकली औरत बनी हुई है।
excuse me, just show me some respect. I have class. वैसे चाय वाला आ गया है, जाओ धो लो सारे ग्लास।
तो फिर क्या है, चाय वाला चाय वाला क्या होती है? मैं पाजी मेहनत करता हूँ, कमा के खाता हूँ, तुम्हारी तरह जेंडर मजदूरी नहीं करता हूँ मैं।
कपूर शर्मा, इस आदमी को लाने की क्या जरूरत थी? इसकी जगह कुछ आम पापड़ ले आते ना तो ज्यादा मजा आता।
पाजी मुद्दे लाख बुरा जाए तो क्या होता है?
Who is this मुद्दा? अरे बुरा क्यों चाह रहा है? What's his problem? Why is he so negative?
Just shut up. मुद्दे लाख बुरा चाहे तो क्या होता है पाजी?
क्या होता है, क्या होता क्या है?
वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। खटैक
खैर पाजी कुछ भी होता हो, लेकिन इससे बुरा कुछ नहीं होता है।
मैं भी उर्दू में एक शेर अर्ज करना चाहूंगी।
इसमें
उधरू उधरू
उर्दू में, जिसका कोई नहीं होता,
हाँ,
है?
जिसका कोई नहीं होता, उसकी अरेंज मैरिज होती है।
हाँ,
लेकिन तुम्हारी अरेंज मैरिज तुम्हारी ब्लेम मैरिज होगी। जाओ बाहर किसी पर ब्लेम लगाओ जाकर, ताकि तुम्हारी शादी हो।
चंदू, ये बहुत ज्यादा हो गया। ओके, मैं ये सहन नहीं करूंगी।
अच्छा,
रुक जा, रुक जा।
ओ हेलो,
क्या करने लगी है?
ओ हेलो,
एक औरत का मजाक उड़ाने वाले के पैर नहीं तोड़ते, तोड़ते हैं उसकी दुकान। जय महेशमती।
खबरदार, अगर किसी ने मेरे दोस्त की दुकान को हाथ भी लगाया तो।
हैं? कपूर शर्मा, एक बात बताइए, ये लावा प्रेजेंट्स है कि प्रावा प्रेजेंट्स है? ये आपके दोस्त तो खत्म ही नहीं हो रहे हैं, और भी तीन चार खड़े हैं बाहर, तो बुला लीजिए फिर।
हेलो, इधर को मजे लेने नहीं आया, अपने दोस्त की दुकान बचाने आया हूं।
तू मेरी दुकान बचाने क्या अपनी शुरू करने के लिए आया है?
ये बात सही है, इतनी प्रॉब्लम किसी को मंडे के आने से नहीं होती है जितनी इस आदमी के आने से हो रही है।
ओ उबले हुए भालू, एक तो थोड़ा उधर रहे, हम दोस्तों के बीच में तू मत आ।
देखो, दोस्तों के बीच आई वो तो छोड़ दो, अगर दोस्तों के ऊपर आ गई ना तो ये बचपन के दोस्तों की चटनी बन जाएगी।
ओ बम्पर, खबरदार अगर मेरे दोस्त के साथ जुबान लड़ाई तो हथौड़ा मार इसके सर पे।
ओ गद्दार दोस्त। सिद्धू पाजी दोस्त बनाए थे हमने कि वक्त पे काम आएंगे, अब काम का वक्त आया तो ये दोस्त कटप्पा बन गया।
हाँ।
देखो
ऐसी बातें करता तभी नहीं बुलाते तुझे।
कप्पू तू तो ऐसी बातें मेरे साथ मत किया कर। पता है इसको यहाँ पे कौन लेके आया? पाजी मैं। 3 महीने इसको रोज घर में समझाता रहा हूँ कि यहाँ आ, यहाँ आ।
हाँ मुझे समझाता रहा, कहता जा जा शो में तेरे बहाने मेरी भी एंट्री हो जाएगी।
तेरी क्यों ऐसे लड़ने से कुछ नहीं होता है। मेरे पास एक रास्ता है।
कौन सा?
ये वाला। अभी मैं इसी रास्ते से जा रही हूँ, लेकिन जैसे ही मेरे दिमाग में आ गया ना, मुझे सूझ गया कि तुम दोनों के साथ क्या करना है, इसी रास्ते से वापस आऊंगी। फिर तुम दोनों को रास्ते पे ना ले आई तो मेरा नाम बदल देना। आए बड़े।
इधर आ यार, तुम इधर करने क्या आए हो, सच बताओ।
कुछ नहीं यार, मैंने कहा ईद आई थी तो मैं भी आ जाता हूँ।
तो तू सलमान खान है जो ईद पे निकल आता है?
चलो नहीं, सलमान खान है, ट्यूबलाइट तो है ना बेचारा।
कोई बात नहीं पाजी, ट्यूबलाइट लेट जलती है पर पूरी रोशनी देती है बाद में।
इधर करने क्या रही है बता।
तो यार तुम दोनों इकट्ठे हो, मैं बेस्ट विशेस दे आता हूँ मैं भी जाके।
भाई ये बेस्ट विशेस देने के लिए आता है, बाद में चेक लेकर चला जाता है ये।
यार चेक का भूखा नहीं हूँ।
हाँ देखो पाजी, भीख मांगने कैसे कैसे तरीके हैं, चेक दे दे, कैश दे दे, ऐसे नहीं सुधरेगा लोग।
तो कैश दे दे।
हेलो, हाँ जी हाँ जी, 2 टिकटें चाहिए ऑस्ट्रेलिया की फ्लाइट की। हाँ जी, किसी को कुछ समझाना है मैंने।
ऑस्ट्रेलिया में तेरे साथ अच्छा हुआ था कप्पू, तू ठीक था।
शट अप, मुझे बीच में मत लाओ, मैं नहीं आजकल किसी के बीच में बोलता।
हेलो चंदू, हेलो ठाकुर। पाजी क्या बात है, ऐसा तो नहीं सोनी साहब ने कोई पुराना एपिसोड चला दिया?
नहीं, नहीं, नहीं।
क्या हो रहा है?
ये पुराना एपिसोड चलाया था ना, तुम नजर नहीं आती उसमें। हमारी एग्जिट हुई थी तो तुम्हारी एंट्री हुई थी।
कोई गल नहीं, खुशी की बात है। वैसे long time no see.
Yeah, it is very long time. Actually I was busy in my something business.
अच्छा
कुछ भी हो, मेरा यार आज भी नहीं बदला, उतनी गंदी इंग्लिश आज भी।
अच्छा देखो बाजी, जज कौन कर रहा है? प्रोफेसर फर्नांडिस। कपिल शर्मा, मैं शो में आ गया हूँ, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं।
क्या?
सबसे पहली मेरी शर्त ये है कि मेरी सरला के साथ ना अफेयर वगैरह करवा दो।
वाह, जरा सा हेलो क्या कह दिया, इसका तो हौसला ही बुलंद हो गया।
और 2 रुपए का गुड़ खामखा श्रीखंड हो गया।
खैर अपना सरल, आज का क्या प्रोग्राम है तुम्हारा?
एक सरल?
सरल।
No, I am very difficult, I am not सरल। और वैसे भी बड़ा रूहाना प्रोग्राम है।
Very good.
Eid है तो ईद पे गले नहीं मिलेंगे भाईजान?
पर।
उतनी पाजी मेरे को ऑस्ट्रेलिया की बात नहीं बुरी लगी थी जितनी ये बुरी लग रही है। मेरी बात सुन, ये बातें भाईजान वाली मेरे साथ नहीं करनी। वो देखो नेशनल पाजी बैठे हुए हैं, उनके गले लगो जाके।
खबरदार खबरदार, मेरे होते हुए अगर सिद्धू जी को कोई गले लगाया तो।
ठीक है सरला, तू मेरे गले लग जा।
तुम क्यों मेरे गले लगोगे? मैं कप्पू के गले लगूंगी।
मैं मौत के गले ना लग जाऊं, तुम्हारे गले लग जाऊं?
यार आपस में मत लड़ो Sarla, I am telling, give me hug.
What?
मतलब ईद निकल चुकी है, सवैयां नहीं खाई हमने।
हाँ तो है ना, अंदर एक पेशेंट है, उसके परिवार वाले सिवैयां लेके आए हैं, सब साथ में जाके लूटते हैं।
कहाँ?
अच्छा वैसे ईद में आपको बड़ी प्रॉब्लम होती होगी ना, गला ही नहीं है, मिलोगे क्या?
क्यों, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी?
देखो लड़ो मत।
हाँ जी।
तुम लोग एक काम, मेरी बात ध्यान से सुनो।
ठीक है।
आज यहाँ पे ना कवि सम्मेलन होने वाला है, तुम लोग फटाफट जाओ, तैयार हो जाओ और कहीं दूर निकल जाओ, ठीक है? फटाफट जाओ,
चलो कभी आ रहे, मैं तैयार होके आती हूँ।
चलो हम तैयार होके आते हैं,
चलो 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 फटाफट।
ओके।
तैयार होके आते हैं।
भाजी आज हमारी सोसाइटी जो है वो मुशायरे का मंच बनने वाली है। आज ऐसा मुशायरा होने वाला है यहाँ पे, कमाल हो जाएगा, क्योंकि आज यहाँ पे देश के माने हुए हिंदी और उर्दू के शायर आने वाले हैं। मैं इनकी तारीफ में क्या कहूँ, जितना भी कहूँ कम होगा। तो एक एक करके मैं इन सबको इनवाइट करूंगा। सबसे पहले आप सबकी जोरदार तालियों के बीच प्लीज welcome कवि सम्मेलन के rock star doctor Kumar Vishwas.
जी
जोरदार तालियां डॉक्टर कुमार विश्वास जी के लिए। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और जैसे कि आप हिंदुस्तान के जाने माने शायर हैं, हमारे सिद्धू साहब भी शेर व शायरी को बहुत पसंद करते हैं, तो आज आप आए हैं तो आपकी तरफ से सिद्धू साहब के लिए कुछ हो जाए।
अरे मैं तो सोच रहा था कि सिद्धू साहब मुझ पर शेर सुनाएंगे आज,
नहीं, वो ज्यादा लड़कियों को सुनाना पसंद करते हैं।
लेकिन सिद्धू साहब मैं आप पे अपनी जो मेरी स्पेशलिटी है, जिस तरह की धुन है, मैं उस पर चार लाइनें सुना रहा हूं।
क्या बात है, तो
इरशाद।
कि सभी कुछ देश की मिट्टी से ओतप्रोत कहते हैं,
उल्टी गंगा में निकली।
वाह,
गुरु के बाज हैं पर शांति दूत कपोत कहते हैं। वाह करिए।
गुरु के बाज हैं पर शांति दूत कपूत कहते हैं।
वाह वाह
भले वो खेल हो या हास्य हो या राजनीति हो, सभी में सिद्ध जो सिद्धू उसे नवजोत कहते हैं।
वाह, क्या बात है, वाह।
आज लाजवाब है भाई।
अच्छा, कुछ दिन पहले यहाँ पे परेश रावल साहब आए थे, जो कि बीजेपी से हैं।
ओहो,
कांग्रेस तो सामने रहती है, आज आप आए हैं।
बहुत दिन
अच्छा, आज मैं कह सकता हूं मेरा सारे राजनीतिक दलों के साथ उठना बैठना है। कुमार भाई, कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी जगह पे गए हो परफॉर्म करने और पॉलिटिकल स्टायर काफी रहते हैं, लेकिन जब आपने देखा हो कि सामने कोई और दूसरी पार्टी के नेता बैठे हो तो फटाफट अपनी कविता बदल ली हो, ऐसा कभी हुआ है?
जी। नहीं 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 नहीं, नहीं। मैंने कभी ऐसा नहीं बदला। मैंने सबसे पहले अगर पढ़ भी दिया ऐसा कुछ जिसमें गड़बड़ है तो मैंने सबसे पहले देखा कि मंच पे वो जगह कहाँ से सुविधा से उतर के भागा जा सकता है, कार्यक्रम के बाद निकलने की सुविधा कहाँ से है वो देखा मैंने।
कुमार साहब का असली जो नाम है वो विश्वास कुमार शर्मा है, इन्होंने पलट करके कुमार विश्वास रख लिया। सर, आपकी किसी से शर्त लगी थी कि अगर मैं ये नहीं कर पाया तो मैं नाम पलट दूंगा अपना, कुछ ऐसा था जो आप?
नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं था। मैंने जब पहली बार पोइट्री छपने भेजी तो मेरी जो बड़ी बहन है वो हिंदी में प्रोफेसर है वंदना, तो उसने मुझे कहा कि ये विश्वास कुमार शर्मा बड़ा नॉन पोइटिक नाम है, बड़ा कविता की फील ही नहीं आ रही।
अच्छा
तो नाम सोचे गए कि भाई साहब विश्वास विश्वासी फला डिमका, तो कुमार विश्वास बदल के चल गया। नाम में बड़ा होता है। एक राजा के यहाँ 3 वीर रस के कवि गए, तो वो तीनों एक के बाद एक सुनाना था, तीनों कॉम्प्लेक्स में थे कि ये नहीं जम जाए पहले वाला।
अच्छा
तो पहले वाला बोले कि राजा ने कहा कि आप साहब बहुत अच्छे कवि, क्या सुनाएंगे? बोले देश की कविता। बोले नाम क्या है? बोले अरिदल गंजन सिंह। नाम से ही जम गया भाई, अरिदल गंजन सिंह। वो पीछे वाला फ्रस्ट्रेटेड हो गया, वो उससे बोला कि अच्छा आप क्या सुनाएंगे? बोले मैं भी वीर रस की कविता। बोले आपका नाम क्या? उसने कहा इसका अरिदल गंजन सिंह। बोले मेरा नाम है अरिदल भुजबल भंजन सिंह। ये भी जम गया। तीसरा वाला आया वो और फ्रस्ट्रेटेड, बोले अरिदल गंजन हो गया, अरिदल भुजबल भंजन हो गया। बोले आपका नाम क्या है? बोले साहब मेरा नाम है अरिदल भार्या पीन पयोदर मंडन मान विमर्दन सिंह। वो इसी नाम पे जम गया ताली पर।
अच्छा, किसी को कुछ ढूंढना हो ना तो वो गूगल पे ढूंढता है। पिछले दिनों गूगल ने इनको ढूंढा था। गूगल ने आपको क्यों बुलाया था सर अमेरिका?
उन्होंने ढूंढा कि यार ये पोइट्री वोइट्री में कौन आदमी चल रहा है, कौन सबसे ज्यादा सर्च किया जा रहा है।
अच्छा,
तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप आइए और बताइए हिंदी कविता के बारे में, पोइट्री के बारे में। और मुझे पहली बार बहुत अच्छा लगा वहाँ जाके। इसलिए अच्छा नहीं लगा कि गूगल हेडक्वार्टर्स ने बुलाया, इसलिए अच्छा लगा कि जो हिंदी ज़बान आज से 10-15 साल पहले जरा ये मानी जाती थी, अच्छा पोइट्री ओ कवि, आज कम से कम इस ज़बान ने, इस भाषा ने, इस माँ ने ये अधिकार दिया कि पूरी दुनिया सुन रही है, पूरा ज़माना सुन रहा है और माँ हिंदी का नाम जा रहा है।
हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं।
बहती जिसमें, क्या बात है, वाह।
पर पाजी कभी कभी इंग्लिश का फायदा होता है, जब जल्दी जल्दी कोई बात पूछनी हो ना, जैसे किसी ने कोई बात कही, हिंदी वाले पूछते हैं ना कि माफ कीजिए मैं समझा नहीं क्या, दोबारा से बोलेंगे इंग्लिश में फोटो पार्डन।
ये वही बात।
इससे भी आगे हमारे जो रीजनल जेस्चर्स हैं, जो इलाके, जैसे मैं जा रहता हूँ मेरठ में, जैसे आपसे पूछिए कि would you like to have coffee, तो आप कहेंगे no I would not like.
जी,
उधर क्या आप चाय लेंगे कपिल? नहीं नहीं मैं चाय नहीं पीऊंगा। हमारे पूछे भाई चाय पिएगा,
ये तो दुनिया के किसी कोने में नहीं पाई जाती लैंग्वेज, ये हमारी पर्सनल खुद की।
पाई नहीं जाती ये।
पाजी कहते हैं कि जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। पहले तो मैं ये पूछना चाहता हूं सर, ये लाइन किसने बनाई थी?
अच्छा देखो क्या था ना जी, एक आदमी कवि जो है रात को मुशायरा वशायरा कविता वविता पढ़ के और उसके बाद परम दशा को प्राप्त होके, 3 तल का परम दशा मतलब एकदम कंप्लीट, वो पहुंच पांच के रात को पहुंचा तो नगर पालिका का जो सीवर था उसका कोई ढक्कन चोर ले गए उठा के, तो उसमें वो नीचे गिर गया और नीचे गिर गया तो मिला ही नहीं, सूरज की रोशनी भी नहीं गई।
अच्छा अच्छा।
तो वहां लेटे लेटे उसने कहा कि जहां न पहुंचा रवि वहां पहुंचा कवि। तो अंदर तो
पाजी आज हमारे मंच पे हिंदुस्तान के और दिग्गज कवि जो हैं वो आने वाले हैं। मैं उनका नाम लेने के लिए भी अभी बहुत छोटा हूं, तो मैं चाहूंगा कि कुमार भाई आप प्लीज अपने अंदाज में, because आपने
मैं देखिए मैं उन्हें इसलिए बुलाना चाहता हूं, जो हमारी बात भी हो रही थी कपिल से कि ये हिंदी है, मैं हिंदी की ओर से हूं, और दूसरी हमारी मौसी है उर्दू।
जी
हिंदी और उर्दू में बस फर्क है इतना, वो ख्वाब देखते हैं, हम देखते हैं सपना, इतना सिर्फ अंतर है। बाकी जबानें एक हैं। तो एक और ऐसे बहुत बड़े शायर जिनका सबको मन था, जिन्होंने बहुत सारे नगमे लिखे हैं, और मैं उन्हीं का शेर उनको सुनाता हूं कि काम सब गैर जरूरी हैं जो सब करते हैं, और वो कुछ नहीं करते हैं, गजब करते हैं। राहत इंदौरी साहब का स्वागत कीजिए, दुनिया के उर्दू के सबसे बड़े शायर जनाब राहत इंदौरी साहब।
सर प्रणाम प्रणाम, जोरदार तालियां एक बार राहत इंदौरी साहब के लिए।
कैसे हैं सर?
मेहरबानी,
Welcome sir, welcome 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 sir. बहुत बहुत आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर,
बहुत मोहब्बत है।
आपका स्वागत है, आपका स्वागत है।
आइए राहत भाई,
सर आपका बहुत बहुत स्वागत है और हमारा सौभाग्य है कि आज आप हमारे इस मंच पे पधारे हैं।
जी बहुत
बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए।
बहुत शुक्रिया।
तो सर इससे पहले कि कुछ बातचीत का सिलसिला शुरू हो, कुछ हो जाए सर।
मतलब सीधा सीधा से बताओ कि शेर हो जाए वरना कुछ और भी कर सकते हैं।
मेरा ख्याल है कि
ये अगर हम कितने बिगड़े हुए हैं ये पता करना हो तो हमारे घर का बुजुर्ग देखिए, वो बहुत ज्यादा बिगड़ा हुआ है।
हाँ, असल में कुमार शायद मेरी उम्र की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन इन्हें यह नहीं मालूम कि मेरी उम्र आज 70 बरस की है, लेकिन किसी ज़माने में मैं 20 बरस का भी था। मैं यही कहूँगा कि गुलाब, ख्वाब, दवा, जहर, जाम, क्या क्या है।
आहा, आह, आह,
गुलाब, ख्वाब, दवा, जहर, जाम, क्या क्या है।
आह, क्या क्या
मैं आ गया हूं, बता इंतजाम क्या क्या है।
क्या बात है,
खड़े हो जाओ यार, खड़े हो जाओ यार।
वाह क्या बात है, क्या बात है। सर वंस मोर हो गया जी।
इतनी मोहब्बत से जो आप लोग यहाँ बैठे हैं आज इस मंच पर, तो मैं आप सबके लिए एक शेर पढ़ता हूँ। सिद्धू जी आप भी शरीक हैं।
अरे क्या बात है सर, धन्य हो गए हम तो, धन्य हो गए।
कह रहा हूँ कि किसने दस्तक दी, किसने दस्तक दी ये दिल पर,
आहा, आहा,
आहा,
कौन है?
आह,
किसने दस्तक दी ये दिल पर, कौन है? आप तो अंदर हैं, बाहर कौन है? देखिए कुमार, आप मेरे बहुत ही प्यारे छोटे भाई हैं, लेकिन ये दोनों शेर जो मैंने पढ़े और जिस तरीके से आपने सुने, उससे अंदाज़ा हो गया कि 20 लतीफ़े सुनाने से बेहतर है एक शेर सुना दिया जाए।
आप तो अंदर है बाहर का जी,
सर जी
शुक्रिया।
क्या बात है सर, क्या बात है, क्या बात
ओह,
क्या बात है सर।
अब आया विपक्ष का चेहरा सामने। ओह राज साहब, आज तो हमें सुनना है बस। वही जो कह रहे थे दोबारा बोलिए जरा।
Once more sir, once more.
राज साहब हाथ दबा भी देना
राज साहब, यंग लड़के लड़कियां भी काफी बैठे हैं, थोड़ा रोमांटिक भी सुनना चाहते हैं।
मैं फिर एक शेर सुनाता हूँ।
जी।
ये बताया कि हमारे यहाँ नौजवान ज़्यादा हैं, मुझे कुछ बुज़ुर्ग भी दिखाई दे रहे हैं।
जी जी।
वो बुज़ुर्ग भी मेरा ये शेर सुन लें, लेकिन वो उस पर अमल ना करें। और नौजवानों के लिए खुली छूट है कि वो अमल भी कर सकते हैं।
जी
राज जो कुछ हो
वाह,
इशारों में बता भी देना, इशारों में बता भी देना, राज जो कुछ हो, राज जो कुछ हो, इशारों में बता भी देना, हाथ जब उससे मिलाना तो दबा भी देना।
हाय हाय हाय,
क्या बात है,
यार कमाल कर दी।
हमने पहले ही कहा था कि हम कितने बिगड़े हुए हैं ये देखना हो तो हमारा बूढ़ा देखना।
देखिए आप,
देखिए कुमार बार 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 बूढ़ा कह रहे हैं, मेरी उम्र का ताना दे रहे हैं मुझे, लेकिन इन्हें बेचारा ही कहूँगा, इन्हें ये नहीं मालूम कि इश्क करने की सही उम्र यही है जो मेरी है।
क्या बात है यार, क्या बात है।
इस उम्र में कपिल, इस उम्र में सिर्फ इश्क होता है और कुछ होता ही नहीं।
क्या बात है
My goodness. ओ सर, वो कमाल कर दी यार।
हमारे एक बहुत बड़े कवि है लखनऊ के, पांडे जी का, कि बदन होता है बूढ़ा, दिल की हसरत कब निकलती है।
जी।
बदन होता है बूढ़ा, दिल की हसरत कब निकलती है, पुराना कुकर क्या सीटी बजाना छोड़ देता है।
सर आइए, यहाँ पे विराजमान हो जाइए। बहुत बहुत स्वागत है, तालियां जोरदार होनी चाहिए। राहत साहब, आपकी शेर व शायरी से हमें तो बहुत राहत मिलती है। आपको अपने आप को जब एंटरटेन करना होता है आप क्या करते हैं फिर?
मैं आपका शो देखता हूँ।
वाह,
So sweet, honour sir, honour, आशीर्वाद है आपका सर। अच्छा राहत साहब, कुमार भाई को जवानी पे गुरूर बहुत है, ये 4-6 बार इन्होंने जवानी की बात कर दी।
नहीं नहीं नहीं,
नहीं, ये इनकी जवानी अभी तक आने की कोशिश कर रही है, आई नहीं है।
राहत साहब, शायर ऐसे कहा जाता है कि या तो दिल फेंक होते हैं या दिल जले, आप कौन से वाले हैं?
देख, आप मुझे देखकर अंदाजा लगा सकते हैं जलाई हूँ।
सर? इसी मूड में कुछ हो जाए सर।
देखिए, एक जमाने में मैंने एक शेर कहा था,
जी।
जी
सुला चुकी थी ये दुनिया थपक थपक के मुझे,
हाय हाय हाय,
क्या बात है राज भाई, वाह।
सुला चुकी थी ये दुनिया थपक थपक के मुझे, जगा दिया तेरी पाजेब ने खनक के मुझे।
थपक थपक के मुझे,
वाह,
सुला चुकी थी ये दुनिया थपक थपक के मुझे, जगा दिया तेरी पाजेब ने खनक के मुझे।
थपक खनक के मुझे,
कोई बताए कि मैं इसका क्या इलाज करूं, परेशान करता है ये दिल धड़क धड़क के मुझे।
आहा जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या बात है, क्या बात है।
वाह,
सर आपने कायल कर दिया सर, कायल कर दिया आपने, कमाल कर दिया।
अरे
ओहो
अभी घायल भी करेंगे आपको सर।
और उसके बाद राहत देंगे।
सर कुछ चाय कॉफी आप लेंगे?
पी लेंगे, चाय पी लेंगे।
इनका एक शेर है कि अब चाय कॉफी पूछ रहे हो आप राहत भाई से, पूरी दुनिया जानती है कि दिन ढल गया। इनका शेर है कि दिन ढल गया तो रात गुजरने की आस में, दिन ढल गया तो रात गुजरने की आस में, सूरज नदी में डूब गया हम गिलास में।
मुझे इस पर एक वाक़या याद आ गया। पाकिस्तान में एक बहुत मशहूर शायर गुजरे हैं, हमारे बड़े अजीज़ दोस्त थे, जौन एलिया।
हाँ हाँ क्या बात है, वाह।
तो एक वहाँ एक शो में मैं गया था कराची, वहाँ से हमें बाई रोड सक्खर की तरफ जाना था।
अच्छा जी।
तो वो सवेरे मुझे होटल पे लेने आए, तो मैंने उनसे पूछा कि ये सक्खर तक जाने में कितना वक्त लगेगा, तो उन्होंने कहा 3 पैग।
कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है। कुमार भाई, ये थॉट कहां से आया था?
अब ये पर्सनली तो ऐसा था कि अफेयर के दिन थे, इसमें अच्छा क्या मतलब होते ही थे।
अच्छा
<laughs> हमारे पास कोई सैटरडे का शो थोड़ी था कि हर बार नई हीरोइन के साथ कर लें। हमारे पास तो एक ही थी, वो भी जैसे तैसे मोहल्ले में इतनी मेहनत करके बनाई थी। क्योंकि सिद्धू साहब ये तो बिल्कुल नई जनरेशन का भाई है हमारा छोटा, तो अब तो सब कुछ चल गया, व्हाट्सएप और ये सब DMVM। हमारे ज़माने में तो हम चबूतरे पे बैठे रहते थे मोहल्ले में और वहीं से पूरा मॉल गुजरता था आमने सामने, और सभी लोग लड़के आपस में तय कर लेते थे, नीली वाली तेरी, पीली वाली मेरी। उसको पता ही नहीं चलता था कि उसकी रजिस्ट्री हो गई। एक दिन लड़की का बाप आके कहता था गुड्डन की शादी है, सब भाइयों को काम करना है। और हम उसी लिफाफे में कन्यादान दे के आते थे जो प्रेम पत्र देने के लिए लेके आए थे। और इसमें सिद्धू जी जैसे लोग जो पॉलिटिक्स में बहुत शुरू में आ गए, इनके लिए तो और दिक्कत है। मतलब जिस समय चुनाव होता है और अपनी कॉलोनी से अपनी जगह से आप चुनाव लड़ो तो पॉलिटिशियन बड़े दिक्कत में होता है।
जी।
मतलब जिस लड़की से अफेयर चलाओ उसके पति को भी जिया जी कहना पड़ता है। <laughs> जिया जी वोट दे देना, सामान तो आप ले ही गए।
हमारे दर्शकों के लिए हो जाए एक बार।
वाह वाह वाह
मैं सबसे पहले पाजी आपको चार लाइन सुनाता हूँ। पगड़ी जब जब मैं देखता हूँ ना किसी के सर पे तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। सरदार जो लफ्ज है, जब मैं पढ़ाता था तो मुझसे बच्चों ने पूछा ग्रेजुएशन में कि सर सरदार क्या होता है? दार कहते हैं फांसी को। और ये चार लाइनें सुनिए कि जो दो दिल एक कर देता है असली प्यार होता है।
वाह,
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 करने से होता है कि जो दो दिल एक कर देता है असली प्यार होता है, सनम को ही खुदा समझे वही स्वीकार होता है, वतन के वास्ते अपनी जवानी दार पर रख दे, वतन के वास्ते अपनी जवानी दार पर रख दे, वो भारत माँ का असली लाल ही सरदार होता है।
सरदार होता है।
वो भारत
क्या
वाह वाह
बात है,
वाह
बहुत खूब,
भारत माँ।
वाह वाह वाह
और वो चार लाइनें सुना देता हूं, गाना पड़ेगा आपको कि कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है।
वाह
मैं तुझसे दूर कैसा हूँ, तू मुझसे दूर कैसी है, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता, ये
वाह वाह वाह
वाह
तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता।
क्या बात है, बहुत खूब।
वाह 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 वाह
बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह वाह कुमार।
राहत साहब का बड़ा ही खूबसूरत शेर है कि मुझ में कितने राज है बतलाऊं क्या। सर
बतलाई दो।
कि किसके राज हैं आज खोल ही दीजिए सर।
मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, बंद एक मुद्दत से हूं खुल जाऊं क्या, मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, बंद एक मुद्दत से हूं खुल जाऊं क्या।
हाँ बतलाऊं क्या? बंद खुल जाऊं क्या?
अब ये इसमें शरीक हो जाना आप सब लोग तो मजा आ जाए।
वाह,
बंद एक मुद्दत से हूं खुल जाऊं क्या, आजिजी मिन्नत खुशामद इल्तिजा, आजिजी मिन्नत खुशामद इल्तिजा, और मैं क्या क्या करूं, मर जाऊं क्या।
आहा क्या शेर है, आहा वाह, मिन्नत शामद।
वाह, क्या बात है, क्या बात है।
ये बहुत
राहत साहब ने संजीदा शायरी तो बहुत ही की है, फिल्मों में भी गाने बहुत लिखे हैं। सर, कभी किसी प्रोड्यूसर ने आपसे अतरंगी सी फरमाइश की है? हालांकि किसी की जरूरत नहीं है कि आपको ये बोल दे कि यार ये लाइन को ऐसे कर दो, क्योंकि आपसे बेहतर कौन समझता है, लेकिन कभी ऐसा हुआ कुछ?
हाँ, बहुत 50 बरस में बहुत तजर्बे, मेरा ख्याल है 3-4 दर्जन फिल्मों में मैंने गाने लिखे हैं और अजीब अजीब तजर्बे हैं।
जी।
एक नाम तो नहीं लूँगा मैं, लेकिन एक प्रोड्यूसर मेरे पास आए, एक फिल्म लिख रहा था मैं अनु मलिक के साथ, तो उन्होंने एक लाइन मुझे दी कि राहत साहब मेरे लिरिक्स में ये लाइन ज़रूर आना चाहिए, ज़रूर आना चाहिए।
अच्छा जी। अच्छा।
तो मैंने देखा तो वो लाइन गालिब की थी।
अच्छा जी।
तो मैंने उनसे कहा कि देखिए ऐसा है कि ये मिर्ज़ा गालिब का मशहूर शेर है और ये लाइन भी मिर्ज़ा गालिब की है, लोग बहुत ही बुरा भला कहेंगे, हम लोग पकड़े जाएंगे साहब कि गालिब की शायरी पे हाथ मार दिया। तो वो सोचते रहे, 2 मिनट सोचते रहे और फिर कहा कि राहत भाई कहाँ रहता है, 1000 2000 देके सौदा खत्म करो ना। अच्छा अच्छा अच्छा। <laughs>
ओहो। <laughs> आसमां लाए हो जमीन पे रख दो।
ये तजुर्बे।
हाँ
हाय हाय,
एक शब्द है इसमें हुजरा। हुजरा कहते हैं साधु संतों के रहने की कुटिया को, झोंपड़ी को। देखिए जो शेर आपको समझ में आता है, जिस पर आप तालियां बजाते हैं, वो वाकई अच्छा होता है। जो शेर अगर आपको ज़रा भी मुश्किल लगे और समझने में ज़रा सी परेशानी हो, समझना राहत इंदौरी ने आज कोई बहुत बड़ी बात कह दी, तो उसकी तारीफ ज़्यादा कीजिएगा। अब इसका मज़ा लीजिएगा कि मेरे हुजरे में नहीं
हाँ
और कहीं पर रख दो,
वाह,
आहा,
मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, आसमां लाए हो ले आओ जमीन पर रख दो।
क्या बात, क्या बात,
मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, आसमां लाए हो ले आओ जमीन पर रख दो।
रख दो, ले आओ।
अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, आप तो कत्ल का इल्जाम हम ही पर रख दो।
आहा, क्या शेर है राहत भाई, वाह वाह, हमारे का आ
अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, आप तो कत्ल का इल्जाम हम ही पर रख दो। मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, चांद तारों को भी ले जाके वहीं पर रख दो।
आहा वाह, आ
बहुत शुक्रिया,
क्या बात है राहत भाई, वाह वाह, जिंदाबाद, क्या बात है, वाह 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 वाह।
बहुत शुक्रिया।
भाजी, दो शेरों के बीच अब वक्त है एक शेरनी को यहाँ पे इनवाइट करने का, तो ये जिम्मेदारी मैं एक बार फिर से कुमार भाई को ही लगाना चाहूंगा।
नहीं, मैं बहुत अच्छे राहत भाई के रहने पर और हिंदी उर्दू दोनों मोहब्बतों के बीच हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी शायरा हैं, बहुत बड़ी कवित्री हैं, शबीना अदीब साहब को मैं कपिल भाई की ओर से आमंत्रित करता हूं जोरदार तालियों के साथ।
कुमार भाई, शबीना जी के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाएं। बहुत ही कमाल की शायरा हैं शबीना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में।
बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं आप सबकी कि आज इस मौके पर आपने दो कलमकारों के बीच एक छोटी सी शायरा को भी याद किया। मैं नज़ करती हूँ कि हमेशा एक दूसरे के हक़ में दुआ करेंगे, ये तय हुआ था।
आहा वाह,
हमेशा एक दूसरे के हक़ में दुआ करेंगे, ये तय हुआ था।
दुआ करेंगे,
मिलें कि बिछड़ें मगर तुम्ही से वफा करेंगे, ये
ये थे
ये तय हुआ था।
तय हुआ था।
वाह
वाह वाह वाह वाह,
मिलें कि बिछड़ें मगर तुम्ही से वफा करेंगे, ये तय हुआ था। और आप सबको एक शेर नज़ करना चाहती हूँ कि कहीं रहो तुम कहीं रहें हम, मगर मोहब्बत रहेगी कायम।
सिद्धू जी, पाजी से कहीं रहो तुम कहीं रहे हम,
यही हिंदुस्तान की तहजीब है कि कहीं रहो तुम कहीं रहें हम, मगर मोहब्बत रहेगी कायम।
मोहब्बत।
जो ये खता है तो उम्र भर ये खता करेंगे, ये तय हुआ था।
क्या बात है, शाबाश शबीना, शाबाश शाबाश,
वाह, क्या बात है। आइए विराजमान हो जाइए, जोरदार तालियां शबीना जी के लिए।
बैठिए शबीना। वाह भाई वाह,
बैठिए बैठिए। अच्छा, हालांकि आपके आने से पहले राहत भाई से हम लोगों ने कंफर्म कर लिया था कि ऐसी कोई बात नहीं होती कि दिल में गम हो तभी कोई शायर बने, पर कहा जाता रहा है कि गम हो तो आदमी शायर बनता है।
जी हाँ जी।
आप तो बेगम हैं,
अरे वाह
आप कैसे शायरा बनी?
देखिए, चूँकि मैं जिस जगह की रहने वाली हूँ, एक छोटा सा एक कस्बा है, वहाँ की मिट्टी में शायरी मैं समझती हूँ पनपती है। हमारे सर जानते हैं राहत साहब।
वाह वाह,
और आप मतलब वहाँ का अगर 16 साल का भी बच्चा मिलेगा तो आपको शेर कहता हुआ मिलेगा। ये वहाँ की मिट्टी में ये बात है।
क्या बात है,
तो उस मिट्टी से मैं भी एक छोटी सी शायरा निकल कर आई आप सबकी दुआओं की बदौलत। और मैं चाहती हूँ कि मैं जो बात नस्र में कहूँ, बातचीत में कहूँ, वो हम शेर के ज़रिए आप तक पहुँचाएँ
जी इनायत, वाह वाह वाह, क्या बात।
जी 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 प्लीज,
तो अच्छा लगेगा, क्योंकि इतनी हसीन महफिल है तो कुछ हसीन और मोहब्बतों भरी बातें भी आज की
अच्छी बात
जी जी प्लीज।
इस अच्छी महफिल
इनायत
है, वाह वाह,
में होनी चाहिए। एक गज़ल मेरी बड़ी मशहूर सी गज़ल है, मैं उसके कुछ शेर मैं चाहती हूँ कि मैं सुनाऊँ
इनायत इनायत बताओ।
सुनाइए।
और आप सब ज़रा मेरा साथ दीजिएगा तो मुझे पढ़ने में और अच्छा लगेगा। सुने।
खामोश लब हैं झुके हैं पलकें, दिलों में उल्फत नई नई है।
आहा, वाह,
क्या बात है शबीना,
वाह
खामोश लब हैं झुके हैं पलकें, दिलों में उल्फत नई नई है।
वाह
अभी तकल्लुफ है गुफ्तगू में, अभी मोहब्बत नई नई है।
वाह
खामोश लब हैं।
हाय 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 शबीना, वाह
बहुत शुक्रिया। इसके शेर पढ़ती हूँ।
जी,
अभी ना आएगी नींद तुमको, अभी ना हमको सुकून मिलेगा, अभी ना आएगी नींद तुमको, अभी ना हमको सुकून मिलेगा, अभी तो धड़केगा दिल ज्यादा, अभी ये चाहत नई नई है।
वाह वाह वाह, सुकून मिलेगा,
वाह,
वाह वाह शबीना, वाह वाह वाह,
खामोश लब हैं झुके हैं पलकें, दिलों में उल्फत नई नई।
उल्फत,
क्या बात है।
बहुत अच्छा।
वाह
अच्छा, ये मेरा एक सवाल है आप सबसे
जी।
जी।
कि जैसे कवि सम्मेलन जब होते हैं बाजी, तो 8-10 कवि जो रहते हैं उनके बीच में एक कवित्री होती हैं, तो एक कवित्री क्यों होती है? मतलब कि ये भारी पड़ती है कि बाकी के 8-10 कवि हैं जो टाइम पे आ जाएं?
ये क्या है ना, जैसे कवि जो हैं वो भरे हुए गजल के खाली या पेपर की तरह होती है, और कवित्री पेपर वेट की तरह होती है, उड़ नहीं जाए सारे के सारे।
जी। तो राहत भाई, जो हमारे यंग जनरेशन बैठी है, कुछ और उम्मीद कर रहे हैं, कुछ आए कुछ
जी रात भाई,
आशीष को भी।
क्या बात है,
साहब मैं बहुत देर तक ज़्यादा मैं आज ये कर रहा हूँ कि ज़्यादा मैं सुन रहा हूँ कुमार भाई की बातें, कपिल की बातें, सियासत की बातें, सियासी ईमानदारियों की बातें बहुत देर तक सुनी मैं। भाई को भी सुना। एक शेर अचानक याद आ गया, वो शेर ना सिद्धू जी आपके लिए है ना भाई के लिए। देखिए ना, बनके एक हादसा, हादसा बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा।
वाह,
हाय हाय।
बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा, जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा, जो नहीं होगा।
जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा।
शेर कुछ और सुनाना चाहता तो आप सुने।
बनके एक हादसा बाजार में आ जाएगा, जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। चोर उचक्कों की करो कद्र, चोर उचक्कों की करो कद्र। मैंने पहले कह दिया, इन दोनों में से किसी का शेर नहीं है। जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा।
आज वो कुछ कह भी नहीं सकते। उधर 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 उधर।
और चोर उचक्कों की करो कद्र के मालूम नहीं कौन कब कौन सी सरकार में आ जाए।
वाह वाह वाह, क्या बात है,
अरे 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 नहीं नहीं नहीं, अरे नहीं मेरे अजीज, अरे अजीज, मेरे
क्या बात है, बहुत बढ़िया,
सर कपिल के साथ करीब करीब 300 शो कर दिए सर, लेकिन अगर मैं कहूं कि नंबर 1 और नंबर 2 या नंबर 2 या नंबर 1, तो वो दो शो मेरी जिंदगी के सबसे बेहतरीन, एक वडाली ब्रदर्स और एक आपका शो।
अरे कोई नहीं,
क्या बात है,
ये मेरे दिल की गहराई से है सर। और आप जब बोलते हैं तो मुझे लगता है कि खुदा दिल में आपके बैठ जाता है और आपसे बुलवाता है, आपसे बुलवाता है।
बड़ी जो मैंने अभी सुनाया इसमें दो लाइनें और रह गई। पहला जो शेर सुनाया था वो मैंने माफ़ी मांगी थी कि सिद्धू जी और कुमार के लिए नहीं है, लेकिन अब जो मैं पढ़ रहा हूँ वो कुमार के लिए है, सिद्धू जी आपके लिए। चोर उचक्कों की करो कद्र के मालूम
ये पुराना वाला, नया वाला नहीं।
आएगा आएगा। कौन कब कौन सी सरकार में आ जाएगा, नई दुकानों के चक्कर से निकल जा, नई दुकानों के
सिद्धू जी कितने खुश है।
नई दुकानों के चक्कर से निकल जा, वरना घर का सामान भी बाजार में आ जाए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
वाह,
अब क्या हम ही सुनाते जाएंगे, ये काय के लिए बुलाया इनको आपने?
आ जाओ कुमार भाई, मैदान में आइए। ये एक्चुअली अब देखा जाए तो मंच आप लोगों का है ना, हम तो अभी किराए वाले साइड पे हो गए हम तो।
मैं भी कुछ मुक्तक सुना देता हूँ अलग तरीके से, सुनिएगा। कि मैं अपने गीत गजलों से उसे पैगाम करता हूँ, मैं अपने गीत गजलों से उसे पैगाम करता हूँ, उसी की दी हुई दौलत उसी के नाम करता हूँ, उसी की दी हुई दौलत उसी के नाम करता हूँ।
क्या बात है, वाह
हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना, हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना, वो अपना काम करती है, मैं अपना काम करता हूँ।
वाह क्या बात
वो अपना काम करती है, मैं अपना काम करता हूँ, वो अपना। और चार लाइनें आपको सुनाता हूँ, रात के समय लोग देख रहे हैं कि किसी के दिल की मायूसी जहां से हो के गुजरी है, वाह करो।
जी, वाह वाह,
हम पाजी एक प्रोग्राम हमारे यहाँ मुजफ्फरनगर में हुआ, वहाँ बहुत सारे शायर आए थे, तो यूपी के एक मिनिस्टर भी थे, तो ये सब थे, राहत भाई थे उसमें, शबीना जी थी। इन लोगों ने मिनिस्टर साहब से कहा आप भी मिनिस्टर हैं, वो जानते नहीं थे शायरी वायरी के, आप तो कलाकार आदमी हैं। तो उन्होंने कहा कि ये मैं शेर सुना रही हूँ और आपकी तवज्जो चाहती हूँ मिनिस्टर साहब। और शायर साहब ने कहा कि मैं आपका शेर सुना रहा हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। तो बाद में वो भाषण देने के लिए आए, तो उन्होंने कहा बहुत अच्छा मुशायरा हुआ और बहुत अच्छे मुशायर आए और कई मुशायर ने हमसे तवज्जो मांगी है, तो हम लखनऊ जाके मुख्यमंत्री से बात करेंगे और कोशिश करेंगे इस साल हर मुशायर को एक एक तवज्जो दिला सके हम।
अरे वाह वाह,
आप तवज्जो देते रहें कि किसी के दिल की मायूसी जहां से हो के गुजरी है, हमारी सारी चालाकी वहीं पर खो के गुजरी है, तुम्हारी और मेरी रात में बस फर्क इतना है, तुम्हारी और मेरी रात में बस फर्क इतना है, तुम्हारी सो के गुजरी है, हमारी रो के
जी, वाह
अरे वाह।
वाह
गुजरी है, तुम्हारी सो के गुजरी है, हमारी रो के गुजरी है, तुम्हारी सो के गुजरी है, हमारी रो।
क्या बात, वाह, जोरदार तालियां एक बार हो जाए।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
बहुत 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 बहुत।
आइए सर, राज साहब, कुमार भाई, शबीना जी, आज सब आपके सुनने वाले यहाँ पे मौजूद हैं। तो हमारे शो में हमेशा ही जितने भी चहेते स्टार्स आते हैं लोगों के, तो वो अपनी अपनी फरमाइशें रखते हैं, बातें करते हैं। तो जो भी आप दिल की बात कहना चाहें, पूछना चाहें, कुछ सुनना चाहें तो आप कह सकते हैं जी।
Hello Sidhu पाजी।
Hello ji.
Hello Kapil sir, hello Rahat sir, hello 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 ma'am.
Hello.
मेरा क्वेश्चन राहत सर से है कि
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई राहत सर से क्वेश्चन पूछते? अच्छा अच्छा जी, ये वैसे हमारी ही टीम में है तो आज पता नहीं। अच्छा फैन हो ये भी इंदौर से ही है वैसे।
हाँ सर, मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ सर और इंदौर शहर से ही हूँ आपके।
अच्छा अच्छा,
तो मुझे सर आपसे ये सीखना था, जैसा आपका अंदाज़ है सर एक बोलने का शायरी, तो सर मैं भी कुछ कुछ कोशिश करता हूँ पर वो अंदाज़ नहीं है सर मुझ में, तो वो बात नहीं बनती सर।
तो अगर तुम में वो अंदाज होता तो हम उनको क्यों इनवाइट करते?
तो
<laughs> ये तो तजर्बे हैं, ये तो ऊपर वाले का करम है। अच्छा कुछ सुना दो राहत साहब को, फिर आइडिया तो लगे।
ताकि मुझे भी पता चले कि मेरा अंदाज कैसा है।
हाँ
सर एक लाइन लिखिए आप, अगर आप आपके अंदाज में उसे बोल दें कि ये सूरज,
जी जी, ज़रूर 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 सुनाइए।
हाँ
हाँ हाँ,
क्या कहना,
ये सूरज,
ये वाला
कौन सा वाला?
कौन सा,
आइए इधर।
हाँ नहीं, करीब बता रहे हैं आप, करीब बता रहे हैं, जरा यूं कीजिए ऊपर।
किधर है सूरज?
ये सूरज,
हाँ यस,
हाँ हाँ ऊपर करिए।
रात में सूरज कहाँ है?
हाँ वही वाला, वही।
ये सूरज
हाँ
हाँ,
मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता,
सच है।
सही बात।
ये सूरज मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता, इसकी धूप जब भी चलती है मैं उसकी जुल्फों में बैठ जाता हूँ।
हाँ
हाँ
ओहो,
ये तुमने खुद लिखा है पक्का?
हाँ सर।
कसम खाओ। राहत साहब दीजिए आशीर्वाद इनको।
मैं आशीर्वाद और दुआएं आपको यही दूंगा कि अपने आप में अपना कवि, अपना शायर, अपना अंदाज पैदा करो।
वाह।
राहत इंदौरी बनने से कुछ भी मत नहीं। एक बात, एक वाक़या याद आ गया, भाई सुनेंगे कुमार भाई।
जी जी भाई।
लखनऊ में एक बहुत ही खूबसूरत, जैसे ये बच्चा, बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ, एक इसी उम्र का बच्चा, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही तीखे नाक नक्श उसके, सुनहरी बाल, ब्लू कलर की उसकी आंखें, और जब वो माइक, शायर था वो, जब वो माइक पर आया तो पूरा राहत इंदौरी बन चुका था, आ सब सारी बातें। और जब वो पढ़ के बैठा तो हमारे एक बुजुर्ग शायर थे कानपुर के, फना कानपुरी, उन्होंने कहा कि बेटे राहत इंदौरी बनने के लिए मुंह भी काला करवाना पड़ता है।
जी,
तो मैं चाहता हूं कि तुम आप अपना अंदाज पैदा करो अपनी ज़िंदगी।
बहुत अच्छे राहत भाई।
Thank you.
Thank you sir.
पर राहत सर वो तो हो जाए फिर, हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं।
हाँ हाँ ज़रूर सुना।
नहीं, पर ये बात बिल्कुल सही कही है। जिंदगी में जब कोई किसी की कॉपी करता है ना, दूसरा वो बन नहीं पाता और खुद को खो देता है। इसलिए दोस्त, खुद को मत खो,
अरे वाह, बहुत
बेशक।
खुद को मत खो।
ओ, मैं एक शेर सुनाता हूँ।
<laughs>
आप सबकी ड्यूटी ये है कि मुझे लगना चाहिए कि मैं आपको सुना रहा हूँ और आप सुन रहे हैं।
जी राहत भाई इनायत।
वाह,
जी
अगर खिलाफ हैं होने दो, अगर खिलाफ हैं होने दो, अगर खिलाफ हैं होने दो, जान थोड़ी है ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है।
होने दो,
देखिए, ये उर्दू शायरी को सुनने की एक शर्त और एक गुर होता है, तरीक़ा होता है, वो आप पहले सीख लें तो ये पूरी गज़ल का मज़ा आएगा, वरना नहीं आएगा। शायरी को समझने की कोशिश ना करें आप यकीन करें कि बहुत जो पढ़ा जा रहा है बहुत अच्छा पढ़ा जा रहा है। अगर जहां आपने कोशिश की कि इसका मतलब क्या है, वहां शेर मर जाएगा, तो आप शेर को मरने सुने कि अगर खिलाफ है होने दो, जान थोड़ी है ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है, लगेगी आग तो आएंगे घर के ही जद में।
जान थोड़ी है, आहा क्या बात है राहत भाई, वाह।
यहां पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है,
आह
वाह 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 वाह,
लगेगी आग तो आएंगे घर के ही जद में। यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, जो हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है।
आहा
फिर दोनों को शरीक कर रहा हूं।
क्या बात है, वाह।
यहां पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत, सच्चाई
वही सदा,
आहा
वही सदाकत है।
वाह
हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है।
भाई क्या अच्छा है,
हाँ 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 वाह,
वाह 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 वाह।
और जो आज साहिब मसनद हैं, एक जगह किसी प्रोग्राम में जब मैं पढ़ रहा था, डॉक्टर कुमार संचालन कर रहे थे, तो मैं रुक गया ये पढ़ने तक कि जो आज साहिब मसनद, मैंने कहा भाई डॉक्टर कुमार हिंदी के ऑडियंस भी हैं, ज़रा ये बता दें कि साहिब मसनद को, ये उर्दू का लफ्ज़ है साहिब मसनद, इसे हिंदी में क्या कहते हैं ताकि सब लोग एंजॉय कर पाएँ।
कल नहीं
तो इन्होंने कहा माइक से कि सत्ताधीश।
सत्ताधीश।
तो मैंने कहा फिर रहने दो, वो मसनद नसीन ही ठीक है, वो साहिब मसनद ही ठीक है।
साहिब मसनद अच्छा,
फिर जो आज हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है, जो आज साहिब मसनद हैं
वाह वाह वाह,
हाजी सुनिए,
कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, जाती मकान थोड़ी है।
कल नहीं, आहा
क्या बात है, वाह।
और ये शेर मैं आप सब लोगों को तोहफे में देना चाहता हूँ, आप शरीक हो जाएं। किराएदार है, जाती मकान थोड़ी है, सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में।
बेशक, क्या बात है, वाह।
किराएदार हैं, जाती मकान थोड़ी है, सभी का खून है शामिल, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी का खून है शामिल यहाँ की मिट्टी में। किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है।
क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है सर, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है सर।
वाह क्या बात
भाई जिंदाबाद, भाई जिंदाबाद। आप अकेले हो, आप अकेले हो, आप अकेले हो।
अरे
अरे क्या बात है सर।
तुम्हारी नकल करने की चक्कर में बात हिंदुस्तान तक पहुंच गई, देख लो जी। और कोई हमारे दोस्त? जी भाई साहब।
बहुत देर से हम आपको सुन रहे हैं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं, तो कुछ एक चार लाइनें मैं आपके चरणों में रखना चाहता हूँ। शबीना जी, आप देश विदेश में सभी को सुनाते हैं।
जी जी।
गुस्ताखी के लिए क्षमा पहले ही चाहता हूँ मैं।
नहीं, सुनाइए बिल्कुल, इरशाद।
कि राज मोहब्बत के छुपा लेंगे, तुम आओ तो सही।
अरे वाह,
क्या बात है।
राज मोहब्बत के छुपा लेंगे, तुम आओ तो सही, जख्म दिल के सिला लेंगे, तुम आओ तो सही।
वाह।
और माना के शहर मेरा मशहूर है अंधेरों का शहर, माना के शहर मशहूर है मेरा अंधेरों का शहर, चांद आंगन में उगा लेंगे, तुम आओ तो सही।
वाह, क्या बात है, आ गया।
वाह वाह वाह,
क्या बात है।
आखिरी दो लाइनें और नजर करता हूँ आपको कि तुमको बेदर्द जमाने के तवज्जो की गरज क्या है, कि तुमको बेदर्द जमाने के तवज्जो की गरज क्या है, हम खुद को आईना बना लेंगे, तुम आओ तो सही, राज हम मोहब्बत के छुपा लेंगे, तुम आओ तो सही।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
कहाँ से आए सर आप?
मैं मुंबई से आया हूँ सर।
क्या करते हैं आप?
मैं सर एक बीपीओ कंपनी में सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर हूँ।
तो ये आपकी खुद की रचना है?
ये मेरी खुद की रचना है सर।
क्या बात है, इसका मतलब काम ईमानदारी से नहीं करते आप?
<laughs> सर काम पेट भरने के लिए करता हूँ, ये दिल भरने के लिए।
क्या बात है,
Thank you very much.
शुक्रिया।
Thank you.
कोई दीवाना कहता है, कोई पागल समझता है।
हाय हाय, वाह वाह, क्या
ऐसी हरकतें करेगी तो यही समझेंगे लोग।
अब लोग क्या सोचेंगे वो भी हम सोचेंगे, तो फिर लोग क्या सोचेंगे।
वाह वाह वाह
वाह, क्या डायलॉग ठोका है।
राज साहब, ये किसी शायर की अधूरी शायरी है। मुखड़ा लिख के कोई अंतरा लिखना भूल गया।
अधूरा होना गुनाह नहीं है, जाम अधूरा हो तो क्या हुआ, नशा पूरा देता।
आज तो मतलब बिल्कुल
कमाल कर दिया भैया।
हाँ, पत्ते तो पहले खेलती थी, शराब भी पीने लगी अभी। ये शायरी का भूत कहाँ से चढ़ गया आज आप पे?
क्यों, हम खानदानी कवि हैं।
खानदानी?
खानदानी है, ये जो ट्रकों के पीछे लिखा नहीं होता, बच्चे दो ही अच्छे।
देखो कपूर, तुम्हें पता नहीं लेकिन मेरे दादाजी बहुत बड़े शायर थे।
अच्छा।
उन्हें बेस्ट शायर का अवार्ड मिल चुका है।
अच्छा।
हाँ, लोग अवार्ड हाथ में देते ना, इनके दादाजी को माथे भी दिया करते। जब कहा है चलते मुशायरे पे मंच पे नहीं आना। एक बार कवि सम्मेलन हो ना, तो ऐसे बैठे हुए थे, बगल वाले कवि का पर्स मार लिया, कहते मैं चलता हूँ, कहते अरे कविता तो बढ़िया, कहते नहीं मेरा हो गया।
अच्छा है, वाह
बहुत अच्छा,
वाह, जिंदाबाद।
सावन में भीगने का अपना एक मजा है।
क्या बात।
सावन में भीगने का अपना एक मजा है।
क्या बात है,
इस आदमी से बात करना अपने आप में सजा है।
वाह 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 वाह।
ये
क्या बात कही है तुमने, दिल करता है तुम्हें गले लगा लूं मैं।
मेरा दिल करता है उसी गले में दो चार मुक्का लगा दूं।
और ऐसे तुमने मान जाना धीरे धीरे करके। खैर कोई बात नहीं। सरला देखो कितने बड़े बड़े लोग हैं। Hello Kumar sir, hello Raj sir, hello ma'am. इतने बड़े बड़े लोग आए, शायरी बोलनी थी तो मुझसे बोलती, मैं तुम्हें सिखा देता। सरला के लिए एक शेर अर्ज है पाजी।
वाह।
दिल क्या है आप मेरी जान लीजिए, दिल क्या है आप मेरी जान लीजिए, चाय पीने से पहले 2-3 बार छान लीजिए।
क्या प्रोफेशनल शायरी।
वाह
वाह वाह,
क्या कहने।
अमानत है तो खयानत है।
वाह।
अमानत है तो खयानत है, इस घटिया शायरी पे 10 किलो लानत है।
उसके पीछे पड़ी हो जो तुमको जानत नहीं है, उसके पीछे पड़ी हो जो तुमको जानत नहीं है, उसको आंखें दिखाती हो जो अपने आप में मानत है।
जानत नहीं है, जानत है।
क्या बोल गया ये?
एक बार फिर से बोल दूं?
हाँ दोबारा।
वाह
वाह वाह वाह बोलिए। उसके पीछे पड़ी हो जो तुमको नहीं है जानत,
उसके
पीछे पड़ी हो जो तुमको नहीं है जानत, और उसको आंखें दिखाती हो जो अपने आप में है मानत।
बहुत अच्छे।
चंदू अब तुम चुप हो जावत प्लीज।
हेलो राज जी, नमस्ते। हेलो शबीना जी, हेलो विश्वास कुमार जी।
विश्वास कुमार नहीं, कुमार विश्वास है।
देखो मुझे इन पे विश्वास है, इनको मुझ पे विश्वास है, तो आप ये अंधविश्वास बन के बीच में क्यों घुस रहे हैं?
माफ कीजिए, हमारे हॉस्पिटल में नर्स है।
ये नर्स नहीं, ये फर्श है।
ये फटा हुआ पर्स है।
और तुम पकौड़ा हो।
ये तो राइमिंग बनी ही नहीं।
कोई बात नहीं, पकौड़ा तो बन गया कि नहीं?
अच्छा है, वाह।
मुझे ये बताओ बम्पर, तुम बीच में कहाँ घुस आई हो?
देखिए कहीं भी अगर मुशायरा हो तो ये गजल तो आएगी ही ना।
गजल? तुम तो गजरेला हो।
XXXL का ठेला हो।
और ऐसे लगता है मुंबई गुजरात तक फैला हो।
खैर कोई बात नहीं। राहत जी मुझे भी एक जरा मौका दीजिए, मैं भी एक शेर अज्र करना चाहूंगी।
तुम्हारी शायरी कहाँ से आ गई?
मेरी शायरी यहाँ से आ गई है। <laughs> कहाँ से आ गई? क्या लेकर आए थे, क्या लेके जाओगे? क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाओगे?
अरे वाह।
3 दिन पुराना पिज्जा है चंदू, तुम खाओगे?
पाजी हाँ, 3 चीजें जिंदगी में मिलती हैं बड़ी मुश्किल, दौलत, इज्जत और शोहरत।
हाँ।
3 चीजें जिंदगी में मिलती हैं बड़ी मुश्किल, दौलत, इज्जत और शोहरत। दिन भर आदमी और रात को 9 से 10 औरत।
बहुत अच्छे, वाह,
कमाल कर दिया यार।
पाजी एक शेर अर्ज किया है कि अपनी निगाहों से, अपनी निगाहों से यूं ना घायल करो।
हाँ।
हाँ।
अपनी निगाहों से यूं ना घायल करो।
यूं ना घायल करो,
ये ऐसे नहीं जाएंगे भाई, 100 नंबर डायल करो।
मैंने भी अर्ज किया है, नफरतों का दौर है, नफरतों को रोको।
अर्ज कर दिया है।
रोको।
नफरतों का दौर है, नफरतों को रोको। नफरतों,
अरे
नफरतों, नफरतों का दौर है, नफरतों को रोको।
आगे
आगे
रोको गुरु, ठोको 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 ठोको।
वाह वाह वाह, आपने बहुत अच्छा, बहुत ही बढ़िया टाइम खराब किया है इनका। पर एक बार जोरदार तालियां हो जाए राहत इंदौरी साहब के लिए, डॉक्टर कुमार विश्वास जी के लिए, शबीना जी के लिए। आइए सर, आज की शाम ये जो हमने आप सबके साथ गुजारी है सर, ये बेहतरीन शामों में से एक है और हम ताउम्र याद रखेंगे इसको। बहुत बहुत शुक्रिया शो में आने के लिए सर। और एक सेल्फी, आप भी सब इधर आ जाओ। हाँ
क्या बात है।
एक बार जोरदार तालियां हो जाएं हमारे तमाम कलाकारों के लिए। राज साहब, एक हम अपने दर्शकों में से किसी ना किसी को एक खूबसूरत सा गिफ्ट देते हैं। ये खूबसूरत सा मोबाइल है और आपने बहुत खूबसूरत शेर कहा पाजी आपके लिए। आइए प्लीज राज साहब।
आइए, क्या बात है, वाह,
बहुत बहुत बधाई हो आपको, बहुत।
नमस्कार
राज साहब, आज हमारी सरला, वैसे हम झगड़ते रहते हैं पर आज इसका बर्थडे है तो इसका केक अगर आप यहाँ पे मौजूद हैं।
जी। अरे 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 मुबारक,
कुमार भाई, राज साहब, शबीना जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा वक्त आज आप लोगों के साथ गुजरा और हमारी ऑडियंस ने बहुत ही मजा किया। Thank you so much for coming.
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you आप सबको, बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया आप सबका।
और आप सब लोग ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए the Kapil Sharma show.
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.